तो आए अब स्टार्ट करते हैं अपने एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट जो कि न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बेस्ड है। स्टार्ट करते हैं अपने न्यूमेरिकल नंबर वन से। A current of three milli ampere is flowing through a wire of one minute. What is the charge flowing through the wire? आपके पास ना इसने करंट और टाइम बता दिया और कहता है चार्ज क्या होगा। तो करंट कितना है हमारे पास? करंट है मेरे पास थ्री मिली एम्पेयर्स और जबकि हमारे पास टाइम जो है वो है वन मिनट, या फिर इसको हम सिक्सटी सेकेंड्स भी कह सकते हैं। आपको पता है फार्मूला है Q is equal to I T। हमने इसमें Q को निकालना है तो जस्ट इसकी वैल्यूज पुट कर देते हैं। Q is equal to मिली है तो हम टेन की पावर माइनस थ्री यूज़ कर रहे होंगे, टेन की पावर माइनस थ्री, ये I की वैल्यू इधर मैंने पुट कर दी इस जगह पे ना, I की वैल्यू ये आ गई और टाइम है हमारे पास सिक्सटी, तो three into ten to raise power minus three into sixty, तो ये हमारे पास आ रहा होगा ज़ीरो पॉइंट वन एट कूलम। तो यूँ आपने देखा कि अगर हमारे पास करंट और टाइम गिवन हो तो हम चार्ज इजिली फाइंड कर सकते हैं by using Q is equal to I T।